नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 22 जुलाई का The Hindu न्यूज़पेपर और पीआईबी का इंपॉर्टेंट Current affairs. तो लीजिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम यहाँ पे पीआईबी की, जो प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो सरकार की सरकारी वेबसाइट, तो इसमें जो करंट अफेयर होता है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होता है सभी एग्जाम के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे इंटरनेशनल मैथ्स ओलंपियाड के बारे में, ठीक है। तो प्यारे भारत को मिलती है यहाँ पे चौथा स्थान, प्यारे भारत को मिलता है किसके बाद में, यूएस, चाइना और साउथ कोरिया के बाद में, ये भी याद रख लेना। और यहाँ पे भारत को मिलते हैं चार गोल्ड और एक सिल्वर, ठीक है। अगर आपके स्टेट से कोई भी ऐसा गोल्ड जीतता है तो देखो स्टेट न्यूज बन जाता है, तो वो आपको बिल्कुल ध्यान में रखना होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी चर्चा में है, जो कहाँ पे है, पुणे में पूछा जा सकता है, क्योंकि देखो रिसेंटली दो तीन सप्ताह हो चुके हैं जिसमें चांदीपुरा वायरस काफ़ी चर्चा में है, मैं बात भी कर चुका हूं उसके बारे में। दूसरा, अब नीपा वायरस के जो आउटब्रेक हैं वो भी देखने को दोबारा से मिल गए हैं केरला में, ठीक है। तो ये जो हमारा इंस्टीट्यूट है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बन जाता है, पुणे में है, ध्यान रखना बिल्कुल। अब हम बेसिक इन्फॉर्मेशन बात करेंगे नीपा वायरस के बारे में। देखो नीपा वायरस जो है एक जूनोटिक वायरस है, मतलब एनिमल से ह्यूमंस में, ठीक है, और आरएनए वायरस है। पहली बार इसका आउटब्रेक देखने को मिलेगा डोमेस्टिक पिग्स में मलेशिया एंड सिंगापुर में उन्नीस सौ अट्ठानवे और निन्यानवे में, ठीक है। इसका नेचुरल जो रिजर्वायर होस्ट है वो फ्रूट बैट्स होते हैं, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। और दूसरी बात देखिए, पहली बार इंडिया में जो केस आते हैं वेस्ट बंगाल सिलीगुड़ी, वहां से दो हज़ार एक में आते हैं। इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो कोई ऐसी वैक्सीन फिलहाल के लिए तो नहीं है। मेडिकेशन के बारे में बात करें तो रिबावायरिन नाम की दवाई बिल्कुल दी जाती है इसमें जो मरीज होते हैं उनको, और ये वही दवाई है जिसके साथ एक दो मेडिसिन को और मिला के हेपेटाइटिस सी के लिए दिया जाता है, ठीक है गाइज। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे मैसूरू की कैप्टन सुप्रीथा, नाम याद रख लेना, और मैसूर से अगर बिलोंग करते हो तो भैया आपके लिए तो बिल्कुल बहुत अच्छी बात है, गर्व की बात भी है और एग्जाम के लिए भी याद रखने की बात है, ठीक है। तो ये मैसूरू से बिलोंग करती हैं captain Supritha has become first women officer at Siachen, ठीक है। हमारा पीडीएफ देख लेना, मैंने सब दिखा रखा है सियाचिन ग्लेशियर कहाँ क्या पड़ता है, ठीक है, कल फिर दिखा देंगे एक बार आपको। नेक्स्ट हम बात करेंगे एमोबिक मेनिंगोइंसेफेलाइटिस, ये क्या है? देखो भैया ये जो है ना, ये पहली बात किससे फैलता है ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये एक अमीबा होता है, इसको ब्रेन ईटिंग अमीबा भी कहा जाता है, ठीक है। नॉन कम्युनिकेबल है बिल्कुल, कोई इफेक्टिव इसका ट्रीटमेंट भी नहीं है भैया। और अमीबा क्या होता है, ये सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म, ठीक है, ये होते हैं belonging to the biological kingdom of Protista, ठीक है। पेपर में एज it is लाइनें देखने को मिल जाती है कई बार। देखो बेसिक जो है ना साइंस का वो नहीं छोड़ना है, अमीबा क्या होता है, बैक्टीरिया क्या होता है, वायरस क्या होता है, क्योंकि पेपर में जरूर बहुत बार देखने को मिलता है, बेसिक चीजें पूछते हैं वो लोग साइंस के, ठीक है।
अब हम बात करेंगे जिससे, जिस अमीबा से ये फैलता है वो बिल्कुल warm fresh water lake soil यहाँ पे प्रेजेंट होता है, रहता है, ठीक है गाइज। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे अब यूनाइटेड नेशन का इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल के बारे में। देखो राजस्थान में कुछ ट्राइबल वुमेन्स सस्टेनेबल डेवलपमेंट से रिलेटेड बहुत अच्छा उन्होंने काम किया, इस करके ये बिल्कुल चर्चा में आया है। तो ये क्या है, देखो ये एक बिल्कुल यूनाइटेड नेशन का जो छह प्रिंसिपल ऑर्गन है उनमें से एक है, ठीक है। इसके जो प्रेसिडेंट है वनडे एग्जाम में पूछा जा सकता है, उसका नाम बिल्कुल याद रख लो, ये नाम है बिल्कुल इनका। और जो यूनाइटेड नेशन के जो छह प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं, जैसे कि जनरल असेंबली आता है, सिक्योरिटी काउंसिल आता है यूनाइटेड नेशन का, कोर्ट ऑफ जस्टिस आता है, बिल्कुल सेक्रेटरीट आता है यूनाइटेड इसका, ठीक है, नेशन का, और फिर आता है यही वाला United Nation Economic and Social Council आता है, और यूनाइटेड नेशन का ट्रस्टीशिप आता है, और ठीक है, तो ये करके आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। अब देखो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात क्या है, इनमें से सिर्फ आईसीजे को छोड़ के बाकी का जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है, और आईसीजे का कहाँ पे है, हैग नीदरलैंड में हेडक्वार्टर है, ठीक है गाइज। नेक्स्ट हम बात करेंगे बागमती रिवर के बारे में। देखो बागमती रिवर ट्रिब्यूटरी है बिल्कुल कोसी रिवर की, आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और बागमती रिवर जो है ये नेपाल बिल्कुल ट्रांस बाउंड्री है, नेपाल और भारत बिल्कुल, तो ये रिवर नेपाल में और बिहार की बात करें तो ये हमारे भारत में पड़ता है। ये रिवर ओरिजिनेट होती है शिवापुरी हिल्स से निकलती है, ठीक है, जो काठमांडू वैली में पड़ता है। तो ये आपको बिल्कुल गाइस ध्यान में रखना है। और इस, ये जो रिवर है ना, इसको हिंदू भी पूजते हैं, मानी जाती है अच्छी रिवर है, होली रिवर है हिंदुओं के लिए भी और बुद्धिस्ट लोगों के लिए भी, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे नूनो बर्ज के बारे में। जो भी नाम प्रोनाउंसिएशन है बस पता होना चाहिए, इन्होंने जीत लिया है नोर्डिया ओपन, और ये जो है ये टेनिस से संबंधित है, और टेनिस के फेमस खिलाड़ी जो है वो फाइनल में हार गए इनके साथ में, जिनका नाम नडाल है, ठीक है गाइज। नेक्स्ट हम अब रेड सी के बारे में बात करते हैं। उससे पहले आपको बता दूं मानसून को अच्छे से पढ़ना, ठीक है बेटा। और दूसरा अगर हम बात करें तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस इनको भी पढ़ लेना, साउथ वेस्ट मानसून को पढ़ लेना, अदरवाइज स्पेशल शॉर्ट्स के तौर पे, रील्स के तौर पे Instagram पे मैं अपलोड कर दूंगा। और इतना सारा प्यार देने के लिए Instagram, टेलीग्राम पे आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अब देखो रेड सी न्यूज़ में है तो हम रेड सी के बारे में बात करेंगे। देखिए पहले मैं बोल देता था कि यहाँ पे कमेंट सेक्शन में बता दो रेड सी को कौन कौन सा देश टच करता है, लेकिन देखो हमारे बच्चे इतने ज़्यादा बिजी हैं कि उनको देखने का भी टाइम नहीं है, तो मैं खुद लेके आ गया हूँ, ठीक है। तो रेड सी के बारे में बात करें तो देखो यहाँ पे लाल सागर दिखाई देगा आपको, तो इसको टच करते हैं इजिप्ट करता है, सऊदी अरेबिया करता है, और बिल्कुल यमन भी करता है, इरिटेरिया करता है, और आपको सूडान, जिबूती ये बिल्कुल टच करते हैं, तो आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है, ठीक है। अब हम बात करें कि ये कनेक्ट है रेड सी इंडियन ओशियन से किसके थ्रू, यहाँ पे आपको बाबल मंदाब जो स्ट्रीट है वो देखने को मिलेगी और गल्फ ऑफ एडन, ठीक है गाइज। इसी के साथ देखिए आपका कोई भी सजेशन हो बिल्कुल आप मुझे कमेंट सेक्शन में या डायरेक्ट Instagram पे भी मैसेज कर सकते हैं। The Hindu P I B notes one हमारा हैंडल है Instagram, और आपके जो कमेंट्स या आपके सुझाव हमारे लिए बहुत महत्व रखते हैं। मिलेंगे नए दिन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।